नवश्का मेरे सभी दर्शकों को आप सबका स्वागत है सबुती जोतिशकराना में आज हम इस वीडियो में करेंगे औरा टेस्ट औरा हुती क्या है सबसे पहले वो जान लेते हैं औरा एक एलेक्ट्रो मैगनेटिक नैनो पार्टिकल्स का एनरजी फील्ड होता है जो शरीर पे किसी भी अबजेक्ट के चारो तरफ बनता है तो आज हम इस वीडियो में एक खड़ी की एक वाच की टेस्ट करेंगे औरा टेस्ट करेंगे ये एक ऐसा अबजेक्ट है जो हम रेगलर वेयर करते हैं अपने साथ और इसका negative होना हमारे life में बहुत बड़ा important role play करता है अगर ये negative है तो हमारी life में भी कही ना कहीं ये negativity क्रेट करेगा और disturb करेगा और उससे हमें problems जादा आएगी तो पहले हम इसको aura scanner के थूँ छेक करते हैं ये positive का sample है आप जैसे देख सकते हैं कि अभी इस watch में कोई भी positive energy नहीं है zero positivity अब देखते हैं negative अब देखते हैं नेगटिव इस watch की negativity अब आप देख सकते हैं इसमें negativity ज्यादा है और positivity zero अब हम इस project इस object को आवम इस object को करेंगे ही अब नहीं हुड़ आप report एब आप दिदो है नषए सकतर script बादे हैं बगतव झाल प्रफ। मैंने सब्जेक्ट को हील कर दिया है अब इसको स्कैनिंग में देखेंगे अब मैंने इसको हील कर दिया है अब इसको दुबारे से स्कैन करके देखते हैं कि यह कितना पॉस्टिव हुआ है और कितना नेगेटिव में वीडियो में इसका फोटो भी लिखा दुगा कि बिफोर हीलिंग इसकी एनरजी च्याथि और आफर हीलिंग इसकी अनरजी स्केया और और साथ-साथ इस वीडियो में आपको स्कैनिंक करके भी दिखाता हूं पैले लिए नेगरिटिव का सेंपल हिर वो देखते हैं स्कैनर मना कर रहा है जीरो नेगेटिविटी बता रहा है अब देखते हैं पॉस्टिविटी मेरे सामने जो वाच है उसकी पॉस्टिविटी बता है एक बफिर देखते हैं मेरे सामने जो वाच है उसकी पॉस्टिविटी बता है आप देखी सकते हैं पहले यह बिफोर हीलिंग इसकी पॉस्टिविटी जीरो थी और अब पॉस्टिविटी हंडर्ड है और नेगेटिव जीरो तो ऐसे ही हम हर अबजेक्ट हर किसी चीज पर हीलिंग करके उसकी नेगेटिविटी को खतम कर सकते हैं और उसकी और और को पॉस्टिव बना सकते हैं यह बहुत जरूरी है, हमारा शरीर भी पॉस्टिव होना चाहिए और हम जो भी चीज एसेसरीज को वेर करते हैं, चाहिए वो घड़ी हो, चश्मा हो, आपका वालेट हो, इवन आपके ज्वेलीज हो, वो सब पॉस्टिव होने चाहिए हैं, तो आशा करता हूँ कि आपको वी